हेलो दोस्तों मैं हूँ रॉय सेफ राइडर साइकल फ्रॉम सेफ शॉप के इस असेंबली और अन्बॉक्सिंग वीडियो में मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कितनी आसानी से कुछ ही मिन्टों में अपनी नई साइकल को खुद ही असेंबल कर सकते हैं आपकी नई सेफ राइडर साइकल फ्रॉम सेफ शॉप कुछ इस तरह से बॉक्स में पैक करके भेजी जाती है ताकि वो सुरक्षित आप तक पहुंच सके टेप को काट कर आप बॉक्स को खोल लीजिए आपकी साइकल बॉक्स के अंदर कुछ इस तरह से पैक और सुरक्षित पहुंचाई जाती है दोनों हाथों से पकड़ कर आप अपनी साइकल को बाहर निकाल ले एक कटर की सायता से आप लगे हुए केबल्स को कट करके हैंडल बार को निकाल लीजिए बाकी बचे हुए जिप टाई को काट कर आप टायर को भी निकाल ले इस तरह के छोटे बॉक्स में आपको साइकल के पेडल साइकल की घंटी साइकल के रिफलेक्टर्स दिये जाते हैं आपके साइकल का मद गाड puff और आपके साइकल की सीट अलग से पैक रहता है Handle को लगाने के लिए आपको इन चार छोटे बोल्स को खोलना होता है इनको खोलने के लिए आपको 4mm की Allen की का इस्तमाल करना होगा यह Allen की आपको Box में ही दी जाएगी एक-एक करके आप सारे बोल्स को निकाल लीजिए निकल जाने के बाद यहां पर हम अपने हैंडल को लगाते हैं हैंडल को लेकर आप इस जगे पर कुछ इस तरह से रखिए और अच्छे से पकड़ कर आप उपर वाले कवर को लगा दीजिए निकाले हुए बोल्स को आप वापस उनकी जगे पर लगा दीजिए कुछ इस तरह से चार एमेम की एलिंकी का इस्तमाल करते हुए आप सभी बोल्स को उनकी जगे पर लगा कर अच्छे से टाइट कर दीजिए आपका हैंडल बार अप पूरी तरह से लग चुका है आपके साइकल में अब बारी आती है आपके साइकल में सामने के मटगाट को लगाने की मटगाट को कुछ इस तरह से आप पोजिशन में रखिए साथ दिये गए बोल्स से आप इसको सस्पेंशन के साथ लगा कर सुरक्षित कर लें इस चोटे से नट को आप पीछे के तरफ से बोल्ट पर टाइट करके लगा दे अब बाकी बचे हुए सामने के मटगाट के पीस को भी हम लगा देंगे स्कूरू ड्राइवर की मदद से आप इसको भी अच्छे से टाइट कर दें आपका मटगाट अब लग चुका है अब बारी है हमारे सामने वाले टायर को लगाने के लिए सामने के वील को लगाने के लिए आपको सबसे पहले इस नट को थोड़ा सा ढीला करना होता है सामने के wheel को लगाने के लिए अपने cycle को कुछ इस तरह से आप उल्टा रख दे जिससे wheel को लगाने में आपको काफी मदद मिलती है आप धीरे से wheel को उपर से नीचे के तरफ ले आए और उसके जगे पर लगा दे ध्यान रखे कि डिस्क ब्रेक के ब्लेड वाली साइड को आप डिस्क ब्रेक के साइड पर ही लगाए इस छोटे से वाशर को आप धीरे से अंदर धकेल कर इसको सुरक्षित करें जिससे ये अपनी जगे पर बना रहता है वील लग जाने के बाद आप नट को पहले हाथों से थोड़ा टाइट कर दे फिर 15 नंबर के स्पैनर जिसको हम चाबी भी बोलते हैं उसका इस्तिमाल करके इसको अच्छे से टाइट कर दे ये स्पैनर आपको बॉक्स में साथ में दिया जाएगा डिस्क ब्रेक को अड्जस्ट करने के लिए आप डिस्क ब्रेक के नट को थोड़ा सा धीला कर लिजिए इसके लिए हमें 5 mm की ऐलन की का इस्तमाल करना होगा 5 mm की एलन की आपको बॉक्स में साथ में दी जाएगी धीला होने के बाद आप डिस्क ब्रेक को ठीक जेके पर करके वापस टाइट कर दीजे आपके साइकल में पेडल को लगाना बहुत ही आसान है आपके पेडल पर एल यानि के left और आर यानि के right का निशान तिया हुआ है जिससे आपको मदद मिलेगी उनको सही जगे पर लगाने में सबसे पहले हम आर यानि के दाहीने पैर वाले जगे पर पेडल को लगाएंगे इसको लगाने के लिए आप इस तरह से इसको अंदर धीरे धीरे लगाईए 15 नमबर के स्पैनर से आप पेडल को अच्छे से टाइट कर दे यह स्पैनर आपको बॉक्स में मिल जाएगा इसके बाद हम बाएपेर वाले पेडल को लगाएंगे जिस पर एल का निशान लगा हुआ है इसको भी पहले के तरह आसानी से लगाएंगे। आपका पेडल भी आप आसानी से लग चुका है । सीट को लगाने के लिए आप इस लीवर को धीला कर लीजिए कुछ इस तरह से आपकी seat पहले से ही seat post के साथ लगी हुई आती है seat को लगाने से पहले आप कुछ इस तरह से उल्टा कर ले उल्टा कर लेने के बाद दिये गए लाल reflector को कुछ इस तरह से नीचे से उपर seat के तरफ लगाएं आपका reflector कुछ इस तरह से दिखेगा लगने के बाद इसके बाद आप इसी तरह से पीछे लगने वाले मटगाड को भी लगा ले जिससे आपको सुविदा होगी seat लगाने में अब आप अपने seat post को उसके जगे पर आराम से अंदर के तरफ लगा दे सीट पोस्ट लिवर को टाइट करके आप सीट को सुरक्षित कर ले आपका मटगाड काफी अडजेस्टेवल है जिसको आप अपने पसंद के अनुसार अडजेस्ट कर सकते हैं एक छोटी से नॉप की साहता से अब हम लगाएंगे आपके गियर के गाड़ को नट को निकालने के लिए आपको दिये गए पंद्रा नंबर के स्पैनर यानि चावी की जोरुत पड़ेगी जो आपको बॉक्स में ही मिल जाएगा निकाल लेने के बाद आप गियर गाड़ को लगाएं लग जाने के बाद नट को वापस उसकी जगे पर लगा दें और दिये गए स्पैनर की साहता से इसको टाइट कर लें यह गाड़ आपके गियर को सुरक्षित रखने में साहता देता है अब हम हैंडल पर हमारे रिफले फिर हैंडल पर कुछ इस तरह से आप इसको सुरक्षित करें साथ दिये गए स्क्रू की मदद से इसको टाइट कर दीजे घंटी को लगाने के लिए आप बस धीरे से इसको हैंडल पर लगाईए और साथ दिये गए नट से इसको टाइट कर दीजे आपके cycle में दिया गया stand lock होने वाले features के साथ आता है जिससे stand लगाते वक्त वो lock हो जाता है और stand tight रखता है Stand को खोलने के लिए आप lock को कुछ इस तरह से पीछे धके ले और stand को खोल ले आपकी नई cycle अब पूरे तरीके से तयार है इससे पहले कि आप अपनी cycle को पहली बार चलाने जाए कुछ बातों का ख्याल आपने रखना है आप ये जरूर चेक कर लें कि आपके जो breaks है वो अच्छे तरीके से काम कर रहे हो अगर आपने इससे पहले कभी cycle को खुद assemble नहीं किया है तो हमारी सलामानिये आप किसी professional mechanic की सहायता लेकर ही अपने cycle को assemble करें इससे आपकी cycle बिना किसी समस्या के assemble हो जाएगी safe shop के तरफ से हम आपको बहुत बहुत शुब कामना देते हैं हुआ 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 है